नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम Itihaas ke Panne मेरी नज़र से। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो ने अगस्त 2022 में भारत में आत्महत्या से होने वाले मौतों का लेटेस्ट डेटा जारी किया। आंकड़े चौंकाने वाले थे। 2021 में देश में कुल एक लाख चौसठ हजार और तैंतीस आत्महत्याएँ हुई, जो पिछले साल की तुलना में 7.2 परसेंट ज्यादा है। अधिकांश आत्महत्याएँ महाराष्ट्र में दर्ज की गईं। इसके बाद तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल और कर्नाटका का स्थान रहा। इन पाँच राज्यों में पूरे देश की 50.4 परसेंट सुसाइड्स हुई थी। WHO के अनुमान कहते हैं कि हर साल करीब 8 लाख लोग आत्महत्या से मरते हैं, यानी हर 40 सेकेंड्स में एक व्यक्ति। आत्महत्या से मरने वालों की संख्या मर्डर से लगभग दुगनी है। आत्महत्या से मौत एक अत्यंत जटिल मुद्दा है। यह दुनिया भर में हर साल सैकड़ों हजारों लोगों को तकलीफ देता है। समय पर इंटरवीन करने से आत्महत्या को रोका जा सकता है। परिवार के लोग अक्सर दूसरों पर दोष मढ़ देते हैं क्योंकि वे गिल्ट महसूस करते हैं। हाल ही में एक्ट्रेस तुनिशा शर्मा ने सुसाइड कर लिया। उनकी मां ने आरोप लगाया कि अभिनेता शीजान खान ने उन्हें धोखा दिया और उनकी बेटी का इस्तेमाल किया था। पुलिस ने उनकी शिकायत के आधार पर उसके खिलाफ आईपीसी के धारा 306 आत्महत्या के लिए उकसाना के तहत मामला दर्ज किया और गिरफ्तार कर लिया। पुलिस जाँच पूरी करने से पहले ही महाराष्ट्र के मंत्री और भारतीय जनता पार्टी के नेता गिरीश महाजन ने आरोप लगाया कि तुनिशा की मौत Love Jihad का एक उदाहरण है। उन्होंने आगे कहा, राज्य सरकार ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए एक सख्त कानून लाने की योजना बना रहा है। अन्य भारतीय जनता पार्टी के जो राज्य सरकारें हैं वहां पे इंटरफेथ विवाहों को लेके उनको और कठिन बनाने के कानून बनाए गए हैं। उसी समय भारतीय जनता पार्टी के सांसद साध्वी प्रज्ञा ठाकुर ने Love Jihad बहस में कई सारे चौंकाने वाले टिप्पणियां की। हिंदुओं के घर पर हथियार रखने का आग्रह किया। उन्होंने देश में सभी हिंदुओं को डायरेक्ट किया कि वे उन पर हमला करने वालों से बचाव के लिए हथियार और चाकू घर पर रखें, खासकर Love Jihad के मुद्दे को ध्यान में रखते हुए।
उनके पास जिहाद की परंपरा है, उन्होंने कहा। कुछ नहीं तो Love Jihad करते हैं। प्रज्ञा ठाकुर ने आगे और कहा कि अगर वे प्यार भी करते हैं तो उसमें भी जिहाद करते हैं। कोई शक नहीं किसकी बात कर रहे थे वे। रिसेंट वीक्स में ये दूसरी बार है जब संघ परिवार के नेताओं ने Love Jihad के मुद्दों को पुनर्जीवित करने की कोशिश की। aftab poonawala shraddha walker case के बारे में तो आप जानते ही हैं। चैनल्स पर जो वॉल टू वॉल कवरेज चली है। कार्यक्रम में आगे बात करने के पहले एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात आप लोगों से शेयर करनी थी। आज के दौर में जहाँ स्वतंत्र मीडिया पर जो तलवार लटक रही है, ऐसा लगने लगा है कई बार कि खबरों पर अब पहरा है। और ऐसे में बेहद जरूरी है कि इन स्वतंत्र पत्रकारिता के माध्यमों को बचाना है। हम लाते हैं खबरें ना सिर्फ सत्ता की, बल्कि उन मजदूरों, आंगनवाड़ी बहनों, किसानों और उन कर्मियों की जिनकी आवाजें अक्सर कहीं दब कर रह जाती हैं, हम तक नहीं पहुंच पाती हैं। हम ना केवल राजनीति पर बल्कि साइंस, कृषि और तकनीकी खबरों के उन पहलुओं को भी उजागर करने की कोशिश करते हैं जो पहले नहीं कहे जाते थे या जिनकी जानकारी समाज के एक तबके तक नहीं पहुंच पाती थी। ऐसे में न्यूज़ क्लिक को आपके साथ और समर्थन की बहुत ज़रूरत है। हमारी बेबाक एवं स्वतंत्र पत्रकारिता को समर्थन दें, हमें सब्सक्राइब करें, नीचे दिए लिंक्स पर जाएं और हमें अपना सपोर्ट दें। ये लिंक्स हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मौजूद हैं। और अब चलिए कार्यक्रम के सेकंड पार्ट पर। तो ये Love Jihad का मामला क्या है? संघ परिवार बार-बार इसकी कोरस क्यों गाती है? बस आपको याद दिलाने के लिए, उन्होंने पैंडेमिक के दौरान भी देश को नहीं बख्शा। भारत पहले लॉकडाउन के असर से उभर ही रहा था कि उन्होंने ये आरोप लगाया था। मौका था high end jewellery company Tanishq के एक बेहद उम्दा जीवंत विज्ञापन का। विज्ञापन में एक परिवार की बहू की गोद भराई या फिर बेबी शावर को फिल्माया गया था। जैसे कि ऐसे अवसरों में होता है, सब बहुत खुश थे। लेकिन इस कहानी में एक स्पिन था।
परिवार मुस्लिम है, होने वाली मां हिंदू है, विवाह इंटरफेथ है, रिचुअल्स बेबी शावर के हालांकि हिंदू हैं। स्टाइलिशली बहू सास से पूछती है, लेकिन ये रिवाज तो आपके नहीं हैं। सास जवाब देती है, बेटी के लिए सभी रिवाज अपने बन जाते हैं। बस इतना काफी था। हिंदू तुरंत खतरे में आ गए, मतलब ऑनलाइन कैंपेन इन लाइंस पर शुरू हो गया। एक Twitter यूजर, हार्दिक भावसार उनका नाम था, उन्होंने ट्वीट किया अपने 1.2 लाख फॉलोअर्स को प्रोवोक किया उन्होंने, अब आप सभी जानते हैं कि क्या करना है। क्या करना है? साध्वी प्रज्ञा ठाकुर के निर्देश को फॉलो करना है क्या? अफसोस तो सबसे ज्यादा इस बात पर है कि उस वक्त प्रधानमंत्री मोदी इस Twitter यूजर को फॉलो करते थे। अब का पता नहीं। कहा गया विज्ञापन Love Jihad को बढ़ावा देता है। उनका गुस्सा इस बात पर डायरेक्टेड था कि गर्भवती महिला का पति मुस्लिम था जबकि वह खुद हिंदू थी। ट्रोलिंग शुरू हो गई और तनिष्क को विज्ञापन वापस लेना पड़ा। और अब Love Jihad के मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी का एक और इंसाइटफुल डायमेंशन, इनके उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के इलेक्शन मैनिफेस्टोज जो पिछले साल चुनाव हुए थे, लोक कल्याण संकल्प पत्र और विजन डॉक्यूमेंट 2022 ये नाम थे उनके। यूपी वाला डॉक्यूमेंट गृह मंत्री amit shah द्वारा और उत्तराखंड का केंद्रीय road transport minister Nitin Gadkari उन्होंने जारी किया था। दोनों में एक लाइन कॉमन थी, हम Love Jihad करने पर कम से कम 10 वर्ष की सजा और एक लाख रुपए का जुर्माना करेंगे। अब दोहरापन देखिए, एक तरफ तो Love Jihad को तथाकथित अपराध पर कड़ी सजा अपने हिंदुत्ववादी कॉन्स्टिट्यूएंसी को सुनाने के लिए दी जाती है, वहीं दूसरे तरफ 4 फरवरी 2020 को 2020 में राज्य गृह मंत्री किशन रेड्डी ने संसद में एक प्रश्न के जवाब में लिखा, Love Jihad करके कोई शब्द हमारे वर्तमान के कानून में नहीं है। किसी भी केंद्रीय एजेंसी को या किसी ने अब तक Love Jihad का एक भी मामला नहीं रिपोर्ट किया है। तो क्या Love Jihad का पूरा कैंपेन झूठ पर टिका हुआ है? मुझे तो यही लगता है, आप अपना देख लीजिए।
लेकिन विडंबना देखिए, कई दशकों से हिंदुत्ववादी संगठन और उनके नेता दावा करते आए हैं, मुसलमान मर्दों ने कॉन्स्पिरेसी रचा है, हिंदू लड़कियों को प्रेम के जाल में फंसाते हैं, उनसे शादी करते हैं और उनको धर्म परिवर्तन करने के लिए मजबूर करते हैं। और तो और जो बच्चे पैदा होते हैं वे भी मुस्लिम होते हैं और इस तरह से हिंदुओं की जनसंख्या कम होने लगती है। हिंदी सिनेमा उद्योग निशाने पर है। कहा जाता है आज देश भर में Love Jihad के मामले जो सामने आ रहे हैं, इसके सूत्र में भी बॉलीवुड इन्वॉल्व है। सितंबर 2014 में BJP Love Jihad को ऑफिशियली अपने एग्जीक्यूटिव कमेटी मीटिंग में डिस्कस करना चाहती थी, परंतु विवाद के बाद योजना को रद्द कर दिया गया। लेकिन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के ऑफिशियल ऑर्गन्स, ऑर्गेनाइजर और पांच जन ने इस पर कवर स्टोरी बनाई थी। जनवरी 2015 में हिमालय ध्वनि दुर्गा वाहिनी की ये मैगजीन है, इन्होंने करीना कपूर की एक मॉफ्ट फोटोग्राफ तस्वीर को कवर पे डाला और उसके साथ शीर्षक दिया कि धर्मांतरण से राष्ट्र तारण। Love Jihad के मुद्दे को फर्स्ट टाइम बढ़ावा तब दिया गया जब 1996 में BJP की सरकार मात्र 13 दिन में गिर गई। दो मुद्दे उठाए गए थे, पहला कि हिंदू अल्पसंख्यक हो रहे हैं अपने देश में और दूसरा Love Jihad करके मुसलमान हिंदू लड़कियों को कन्वर्ट कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी की राज्य सरकारों की नीतियों को जरा ध्यान से देखिए। anti conversion laws को हर राज्य सरकार ने प्राथमिकता दी है, या तो ला चुकी है या फिर प्रोसेस में है। आज से 20 वर्ष पूर्व पैम्फलेट बनते बनाए जाते थे, अब सोशल मीडिया में मैसेज द्वारा डाले जाते हैं। बात वही पुरानी है, शीर्षक भी वही है, हिंदू महिलाओं की लूट, हिंदू महिलाओं के लूट का कारण। चलिए, बहुत हुई Love Jihad की बातें, जरा दुनिया के और जगहों की बात करते हैं, किसी और कालखंड में भी जाते हैं। अगर मैं न्यूरमबर्ग शब्द का इस्तेमाल करूं तो संभावना है कि आप ऑटोमेटिकली 1946 में न्यूरमबर्ग ट्रायल्स के बारे में सोचेंगे। इस जर्मन शहर में इंटरनेशनल मिलिट्री ट्राइब्यूनल्स ने मानवता के खिलाफ अपराधों और युद्ध अपराधों के लिए प्रमुख नाजियों पर मुकदमा चलाया था। लेकिन उन ट्रायल से एक दशक पहले न्यूरमबर्ग शहर की बदनामी किसी और कारण हुई थी।
सितंबर 1935 की बात है। नाजी जर्मनी में दो ऐसे कानून पास किए गए जिनको पॉपुलरली न्यूरमबर्ग लॉज के नाम से जाना जाता है। ये थे द राइख सिटीजनशिप लॉ और दूसरा था the law for the protection of German blood and German honour. ये कानून उन रेशियल थ्योरीज को एम्बोडी करते हैं जो नाजी विचारधारा के बुनियाद में थे। क्या थे ये दो कानून? नागरिकता वाले कानून ने जर्मन सिटीजनशिप को जर्मन या फिर उसके रिलेटेड संबंधित खून वालों तक सीमित रखा। जूज और नॉन जर्मन्स को एक्सक्लूड किया गया था जर्मन सिटीजनशिप से। दूसरा कानून the law for the protection of German blood and German honour, क्या था ये? जैसे नाम सुझाता है, जूज और जर्मन ब्लड के व्यक्तियों के बीच शादी और एक्स्ट्रा मैरिटल संबंध पर प्रतिबंध लगाया गया था इस कानून द्वारा। इस कानून के अंतर्गत 45 वर्ष के कम आयु के जर्मन नौकरानियों को यहूदी यानी जूज रोजगार नहीं दे सकते थे। बात बहुत दूर की है और बहुत पुरानी, पर क्या कुछ जानी पहचानी लगती है आपको? डिस्क्लेमर तो बनता है इस समय। If you find any resemblance between the Nuremberg laws, especially the law for the protection of German blood and German honor, and the story of Love Jihad, this is absolutely unintentional and purely coincidental. Namaskar.